भारत में SDG की समयबद्ध प्राप्ति के उद्देश्य से यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट की भारतीय इकाई ग्लोबल कॉम्पैक्ट नेटवर्क इंडिया का चौदहवां राष्ट्रीय सम्मेलन मुंबई के सांता क्रूज स्थित ग्रैंड हयात में आयोजित किया गया। इस सम्मेलन में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर बात करने के लिए समाज के अलग अलग क्षेत्रों में सक्रिय दुनिया भर के लीडर्स एक प्लेटफॉर्म पर जमा हुए। शिखर सम्मेलन में शामिल प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर बिबेक देबरॉय ने अपने उद्घाटन भाषण में कहा कि SDGs कोई सेपरेट आइडेंटिटी नहीं है और उन्हें अलग नहीं समझा जाना चाहिए, वे सरकारी योजनाओं के ढांचे में मौजूद हैं। सम्मेलन को संबोधित करते हुए दैनिक भास्कर के चेयरमैन और एडिटर इन चीफ deepak द्विवेदी ने कहा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स स्वयं में एक बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी पेश करते हैं और इसलिए निर्धारित समय में SDG में उल्लिखित लक्ष्यों की प्राप्ति के प्रयास के लिए भारत की प्रगति क्यों इतनी महत्वपूर्ण है, यह समझना कोई मुश्किल काम नहीं है। सम्मेलन को ग्लोबल कॉम्पैक्ट नेटवर्क इंडिया के कार्यकारी निदेशक कमल सिंह के साथ एचआरएम कॉरपोरेट सर्विसेज के चेयरमैन और आफ्टर मार्केट के सीईओ राजीव दुबे, भारत में संयुक्त राष्ट्र के समन्वयक रेनाटा डेसालियन, रेवन पावर के सीईओ सुमन सिन्हा और इंडियन स्टील एसोसिएशन के महासचिव डॉक्टर भास्कर चटर्जी के साथ ही एक्सेंचर के ऑपरेशंस और सस्टेनेबिलिटी डिपार्टमेंट के एमडी विश्वेश प्रभाकर ने भी संबोधित किया।